हेलो friends, कैसे हैं आप सब। आज मैं देखिए आपके साथ इस ब्यूटीफुल deaign की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। और ये deaign देखिए हमारा कितना सुंदर, बहुत प्यारा, देखिए ये उभरा उभरा सा इस तरह से deaign बनता है। ये सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से ऐसे बनकर आता है। दोनों तरफ से ये बहुत ब्यूटीफुल लगता है बना हुआ। देखिए दोनों तरफ से ये deaign सा बनकर आता है। तो इसे आप border में, button पट्टी में या छोटे बच्चों के कार्डिगन में, जहाँ आप मन चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे बनाने में ये बिल्कुल आसान है, बहुत आसान है। इसके लिए इवन नंबर में आपने फंदे लेने हैं, दो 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 ऐसे करते हुए आपने जितने भी फंदे आप अपने कार्डिगन में, sweater में या किसी भी चीज़ में डालना चाहो तो डाल सकते हो। इवन नंबर में फंदे आएंगे। Border में, button पट्टी में इसे बनाइए। इसके साथ आप जो भी मनचाहा deaign डालना चाहते हैं वैसे डालिए। सिंपल प्लेन भी बनाएंगे ना कार्डिगन, border button पट्टी में इसे डालेंगे, देखिए ये कितना सुंदर बनकर आएगा। तो इसे बनाने के लिए देखिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे डाल लिए हैं। तो इसके देखिए फंदे डालने के बाद ऐसे फर्स्ट रो सीधी तरफ से हम कैसे बनाएंगे, देखिए फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे। ये पहली रो है इसकी, तो फर्स्ट फंदे को मैं बना देती हूँ सीधा, ठीक है। अब ये एक, ये दो, देखिए ये एक, ये दो, दो फंदे हैं हमारे। इन दो फंदों के बीच में देखिए ये एक, दो, दो फंदों के यहाँ पर ऐसे सिलाई को डाला, इस तरह से ऐसे लूप बना लाए, ठीक है। फिर इसे वापस इस तरह से लेके गए सिलाई में। अब धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक ये वाली लूप और एक ये आगे वाला फंदा, इन दोनों को दो का एक कर देंगे ऐसे उल्टा बनाते हुए। अब इस फंदे को भी उल्टा बना लेंगे। बस यही हमारा deaign है। पूरी रो में इसे ही दोहराते जाएंगे। धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो, इन दो फंदों को छोड़िए, इस फंदे को छोड़िए, यहाँ बीच में हमने सिलाई को ऐसे डाला, देखिए यहाँ से लूप ले आए, इसे इस तरह से सिलाई में डाल देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक ये लूप हो गई, एक ये फंदा हो गया, इन दोनों को दो का एक कर देंगे ऐसे उल्टा बनाते हुए। इस फंदे को भी उल्टा बना देंगे। फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो फंदों को छोड़कर यहाँ पर इस तरह से ऐसे सिलाई को डाला, यहाँ पर ऐसे किया, देखिए ये लूप बन गई, इसे डाला ऐसे सिलाई में, धागा अपनी तरफ किया, दोनों को दो का एक कर देंगे। अब ये एक फंदा भी उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ऐसे डालेंगे सिलाई को, लूप बनाया, इसमें डाला, धागा अपनी तरफ किया, पहले फंदा और लूप को दो का एक कर देंगे उल्टा बनाते हुए। अब इसे भी उल्टा फंदा, फिर से धागा दूसरी तरफ, एक दो, इन फंदों को छोड़ेंगे, ऐसे सिलाई को डालेंगे, इस तरह से लूप बनाएंगे, वापस डाला, धागा अपनी तरफ किया, इस तरह से देखिए दो का एक, फिर से दो का एक, फिर से धागा दूसरी तरफ, एक दो, यहाँ पर डाला ऐसे सिलाई को, एक ऐसे लूप सा बनाया, वापस लिया इस सिलाई में, धागा अपनी तरफ किया, दो का एक कर दिया, फिर से दो का एक, धागा दूसरी तरफ, एक दो, ऐसे डाला, लूप बनाया, इस तरह से सिलाई में डाला, धागा अपनी तरफ, दो का एक, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, लास्ट का फंदा सीधा, इस तरह से देखिए रो बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब सेकंड रो देखिए उल्टी तरफ से हमने कैसे बनानी है। इस फर्स्ट फंदे को ऐसे उतारा और ये पूरी रो उल्टी, उल्टी तरफ से कोई deaign नहीं डलेगा, पूरी रो आपकी इस deaign की उल्टी उल्टी ही आएंगी ऐसे। तो ये रो ऐसे ही बनाकर पहले मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए ये दो रो में ही कितना उभरा उभरा प्यारा प्यारा ये deaign बनकर आया है ना, बहुत सुंदर deaign है ये हमारा। अब फर्स्ट फंदे को हम उतार लेंगे, वही deaign को रिपीट करना है, फर्क इतना है पहले हमने फर्स्ट फंदे को उतारा था, इन दो फंदों पर deaign डाला था, अब हमने एक फंदा ये वाला भी सीधा बना लेना है, इन दो फंदों पर deaign डालना है इस तरह से। इसमें डालेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दोनों को दो का एक कर देंगे। अब ये फंदा भी उल्टा, फिर से धागा दूसरी तरफ, इन दो फंदों को छोड़कर यहाँ पर किसी फंदे में हमने देखिए नहीं डालना है सिलाई को, ये एक ये दो, इन दो फंदों को छोड़कर यहाँ पर बीच में ऐसे सिलाई को डाला, यहाँ से एक लूप बनाया, इस तरह से सिलाई में डाला, धागा अपनी तरफ किया, पहले ये लूप और फंदे को दो का एक कर देंगे, फिर इसे भी उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ, फिर से ऐसे ही एक लूप निकालेंगे, ऐसे डाल देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दोनों को दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को भी, फिर से धागा दूसरी तरफ, यहाँ पर ऐसे एक लूप बना लेंगे, इस तरह से डालेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दोनों को दो का एक कर देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा बना लेंगे, दो का एक भी हम उल्टा बनाते हुए ही करेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ पर डालेंगे ऐसे सिलाई को, निकाला, वापस डाला, धागा अपनी तरफ किया, पहले ये लूप और फंदे को दो का एक किया, फिर इस फंदे को भी उल्टा बना लिया, फिर से धागा दूसरी तरफ किया, ये दो फंदे छोड़कर यहाँ पर ऐसे सिलाई को डाला, एक लूप निकाला, वापस लिया सिलाई में, धागा अपनी तरफ करते हुए इन दोनों को दो का एक कर दिया, फिर इस फंदे को भी। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे, ये सीधा, ये एस स्टिच का भी सीधा फंदा। जैसे स्टार्टिंग में हमने देखिए ये एस स्टिच का फंदा उतारा, एक फंदा सीधा बनाया था, लास्ट में भी हमारा सेम ऐसे ही बचेगा। अब उल्टी तरफ से फिर से हमने पूरी रो ये उल्टी बना लेनी है। फर्स्ट फंदे को उतार लेना है और बाकी की सारी रो ऐसे ही उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। चार सिलाइयों का deaign है, सीधी तरफ से सिर्फ deaign डलेगा, उल्टी तरफ से हमारी पूरी रो उल्टी ही डलेगी, उल्टी तरफ से कोई deaign नहीं डलेगा। तो बहुत इजी पैटर्न है, इसे आप, मैं फिर से बोलूँगी, या तो छोटे बच्चों के कार्डिगन में आप डाल सकते हैं क्योंकि वो छोटा sweater होता है, या फिर आप button पट्टी में या border में इसे डालिए तो ये अच्छा बनेगा। वैसे तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, ये बहुत सुंदर उभरा उभरा सा deaign बनकर आएगा, लेकिन थोड़ा सा बनाने में इसमें ऊन थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी और टाइम भी थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, थोड़ा सा धीरे धीरे बनता है ये। तो इसीलिए बोल रही थी कि छोटे बच्चों के कार्डिगन में और border और button पट्टी में आप इसे बना सकते हैं। तो अगर आपको देखिए ये मेरी वीडियो पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ Channel को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। और फिर मिलूँगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.